Guys welcome back. तो हमारा कल क्वेश्चन नंबर जो है टेन तक हो गया था, तो उसके आगे आज हम बात करेंगे जो है question number eleven. In which country is the story of Othello set. मतलब जो ओथेलो प्ले है जो कि शेक्सपियर ने लिखा है वो कौन सी सिटी में उसकी सेटिंग रखी गई है। तो ऑप्शन है वेनिस है, डेनमार्क है, इंग्लैंड का है या स्कॉटलैंड का है। तो उसकी सेटिंग कहाँ की रखी गई है? वेनिस की। ओके गाइस, क्वेश्चन नंबर देखते हैं अगला ट्वेल्व। ये है complete the sentence, the Globe Theatre was burn down in. मतलब ग्लोब थिएटर में आग कब लगी थी? लगी थी सोलह सौ तेरह में। और उस टाइम कौन सा प्ले परफॉर्म हो रहा था? आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और चलिए next, find out the mistake in the sentence given below. ये कॉमन एरर का क्वेश्चन है। She has told me that she saw my uncle at the fair on last Friday. तो क्या लगता है इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है और क्यों गलत है? तो यहाँ तो सही है, she has told me, उसने मुझे बताया है, that she saw कि उसने देखा, my uncle मेरे अंकल को, एट the fair मेले पर नहीं होता है, यहाँ पे इन होना चाहिए, मेले में, ऑन लास्ट फ्राइडे। ये तो हो गया। और नेक्स्ट है choose the name of the, नहीं फोर्टीन से है, fill in the gap with the appropriate prepositions. They were statesmen accustomed space the management space great affairs. तो क्या होना चाहिए? ऑफ या टू होना चाहिए, इन या टू होना चाहिए, टू या ऑफ होना चाहिए, विद या इन होना चाहिए। आप लोग भी सोचिए। हमेशा ध्यान रखिए अकस्टम्ड जहाँ पे आएगा उसके साथ प्रीपोजिशन हमेशा टू का प्रयोग होता है। टू कौन से ऑप्शन है? यहाँ पे हमें और आगे देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं, हमारा ऑप्शन मिल ही गया है, accustomed to management of. I hope clear होगा। आगे बढ़ते हैं। Choose the name of the Roman general who conquered England on forty three B C. मतलब उस रोमन जनरल का क्या नाम है जिसने जो है इंग्लैंड में मतलब जो कि तिरालीस बीसी में जिसने मतलब जीता था, इंग्लैंड को जिसने जीता था। और कब जीता था? तिरालीस बीसी में। को जूलियस सीजर थे, क्लॉडियस थे, एंटनी था या नन ऑफ these. कौन सा सही है? सोचिए, आप भी सोचिए।
इसमें से कोई भी नहीं था। और ये क्वेश्चन मैंने कई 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 सारे पेपर्स में देखा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Milton's Lycidas was written. Lycidas कौन से ईयर में लिखा गया है? अड़तीस में तो पब्लिश हुआ था और सोलह सौ बत्तीस में तो इनका लिसिडास नहीं आया था, न छत्तीस में लिखा गया था, ये सोलह सौ सैंतीस में लिखा गया था। और नेक्स्ट है, how many parts are there in the prelude. इसमें तो कुछ की ज़रूरत ही नहीं है, इसमें तो चौदह पार्ट है, फोर्टीन पार्ट्स। नेक्स्ट है, in which year Justice publish. Publish कौन से साल हुई थी जो जस्टिस पब्लिश हुई थी? उन्नीस सौ दस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, change the following sentence into complex sentence. मैंने उस दिन कॉम्प्लेक्स, कंपाउंड और सिंपल सेंटेंस का वीडियो जो है यूट्यूब पे पड़ा है, मैंने डाला है, तो आप जाके देख सकते हो, बहुत ईजीएस्ट वे में सीख सकते हो कि मतलब कॉम्प्लेक्स, कंपाउंड और सिंपल सेंटेंस में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए पहले सेंटेंस देख लेते हैं। He had to sign or be executed. और ये ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन है, मतलब मतलब ट्रांसफॉर्मेशन होता है पर उसमें मीनिंग में कोई चेंजेस नहीं आते। सबसे पहला नियम इसका यही होता है ना आप उसके टेंस में कोई परिवर्तन करोगे ना कोई जेंडर में कुछ भी नहीं, बस उसका आप फॉर्म बदल लोगे लेकिन उसके मीनिंग में कोई भी परिवर्तन नहीं आना चाहिए। तो क्या होना चाहिए? If he did not sign he had not executed, मतलब ये तो उल्टा मतलब निकल रहा है। If he had not sign he would have been executed, ये भी तो नहीं समझ में आ रहा कि इसका मीनिंग कहीं से भी आ रहा है। और देखते हैं क्या होता है। If he had sign he would not executed, if he was sign he did not, ये कहीं इसका सेंस नहीं निकल रहा, कहीं हद तक इसका आ रहा है। If he had not sign, यदि वह साइन नहीं करता, he would have, उसको बाहर निकाल दिया जाए। इसका भी मतलब ये आ रहा है he had to sign, उसे साइन करना पड़ेगा वरना उसे निकाल दिया जाता, उसे साइन करना पड़ा वरना उसे निकाल दिया जाता। तो ये इसका सेंस मिल रहा है। और नेक्स्ट है, what is euphony, मतलब इफोनी क्या है? तो ये तो प्लीजेंट साउंड है, मतलब जो अच्छा बोलते हैं। जैसे अगर कोई मर गया तो उसको ऐसा नहीं बोलेंगे he is dead, बोलेंगे he is no मोर। तो ये अच्छा लगता है सुनने में थोड़ा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, in which year Milton's Paradise Lost publish. इसको तो हर कोई जानता है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है। एंड नेक्स्ट है, Which of following sentence is passive voice, कौन सा पैसिव वॉइस में है इसमें? तो जो है ऑलवेज रीड the school ये भी नहीं है, please bring me a glass of water ये भी नहीं है, let me read a book ये भी नहीं है, let the salary be given ये है। देखिए बी भी है, गिवन भी, थर्ड फॉर्म भी है। तो कुछ चीज़ें आप थोड़ा सा देखेंगे क्वेश्चन में तो वो क्लियर हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Other abide our question thou art free, तो ये किसने कहा है सबको पता होगा, तो मैथ्यू आर्नल्ड ने कहा है। बिना ऑप्शन को इसको देख लेते हैं, फिर भी ऑप्शन तो हम देखेंगे टिक करने के लिए कौन से ऑप्शन में है। कुछ चीज़ें हमें याद रहती हैं तो कोई ये है मैथ्यू आर्नल्ड। और नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the gaps with an appropriate auxiliary. He was so tired that he, वह इतना थक गया था that he, इसमें से शुड तो नहीं होना चाहिए, डिड भी नहीं होना चाहिए, हैड भी नहीं होना चाहिए, I think could होना चाहिए एंड could he होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है change the voice he why did he defraud you of being earning, मतलब उसने जो है तुमको क्यों तुम्हारे ही अर्निंग से फ्रॉड किया, धोखा दिया। तो देखते हैं क्या होगा। Why are you defrauded to your earning by him, why was was का तो हाँ ये आप सबसे पहले ये देख सकते हो इसमें, लेकिन कोई डिफरेंस ही नहीं है, पास्ट में सारा कुछ है तो हमें सब एक एक देखना पड़ेगा। Why was he defrauded of his earning, ये तो इसका सेंस नहीं निकल रहा है। Why did he defraud of his earning, his की का बात आएगी, बात तो तुम्हारी हो रही तो हिज कहाँ से आ गया भाई। Why were you defraud of your earning by him, ये सही लग रहा है। चलिए तो इतना रखते हैं। कितने क्वेश्चन हमारे हो गए आज, हमने जो है टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। और और मिलते हैं नेक्स्ट जो है लेक्चर में। यही हम कुछ टाइम तक जब पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता हम थोड़ा थोड़ा करके ये डिस्कस करेंगे।